अस्सलामुअलैकुम, welcome back to my channel. आज हम बनाने जा रहे हैं इफ़्तार स्पेशल Meethe Gulgule की रेसिपी। हमारे चैनल को पहले सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा आगे का वीडियो देखने के लिए। तो चलिए हम यहाँ पर ले लेते हैं तीन कप गेहूँ का आटा, उसमें अब डाल देंगे एक कप रवा सूजी का और दो कप शक्कर ऐड कर देंगे। अगर आपको शक्कर ज़्यादा पसंद है तो आप ज़्यादा ऐड कर लीजिए। और इसमें डाल देंगे हम एक टिप्स, एक टीस्पून बेकिंग पाउडर या फिर खाने का सोडा भी आप डाल सकते हैं। और एक मुट्ठी इसमें सौंफ ऐड कर देंगे और अच्छी तरह से पहले आटे को मिक्स कर लेंगे हम। आटे को अच्छे से मिक्स करने के बाद अब थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे आटे में। ये देखिए इस तरह से थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करके मैंने ये गुलगुलों का बैटर रेडी कर लिया है। इस तरह की कंसिस्टेंसी होनी चाहिए बैटर की। तो चलिए बैटर रेडी है बिल्कुल। हम इसको दो घंटे के लिए रेस्ट करने के लिए रख देते हैं। तो चलिए दो घंटे हो गए, हमारा बैटर रेडी है बिल्कुल। ये देखिए कितनी अच्छा इसकी कंसिस्टेंसी है, एकदम परफेक्ट। इसको हम और थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं अपने हाथों से। इस तरह से मिक्स करना होगा। ऐसा करने से हमारे गुलगुले एकदम सॉफ्ट बनेंगे। पाँच से दस मिनट तक आप इसी तरह से करिएगा। इससे बैटर में एयर अच्छे से आ जाएगा और जिसकी वजह से गुलगुले बहुत ही नरम बनेंगे। दस मिनट तक इसी तरह से आप आटे को मालिश करिए। तो चलिए मैंने ऑयल गरम के लिए रख दिया था। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा बैटर लेकर मैं डाल देती हूँ। बिल्कुल थोड़ा सा लेना है आपको हाथ में। ये देखिए इस तरह से थोड़ा-थोड़ा आटा लेकर गुलगुलों का जो बैटर है वो लेकर मैं गरम ऑयल में डाल दूँगी। अब जो गरम तेल है वो इस तरह से ऊपर से डालते जाइए।
ये देखिए, दोनों साइड से इसी तरह से फ्राई कर लेंगे हम गोल्डन ब्राउन होने तक। देखिए कितनी अच्छी तरीके से फ्राई हो गए, कलर भी बहुत प्यारा आया है इसका। बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार रमज़ान में इफ़्तार में ज़रूर बनाइएगा। बच्चे और बड़े सब बहुत ही पसंद से खाएंगे इसको। तो चलिए अब ये बिल्कुल रेडी हो गए, हम इसको सर्व कर लेते हैं एक प्लेट में। इसी तरह से सारे गुलगुले हम फ्राई कर लेंगे। ये देखिए हमारे गुलगुलों की रेसिपी कंप्लीट हो गई। तो आपको ये रेसिपी आज पसंद आए तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।